Hello friends, welcome to my channel. Friends, आज हम बनाएंगे चना की साग की बहुत ही अच्छी और बहुत ही टेस्टी सी रेसिपी। तो चलिए बनाते हैं। देखिए, इसको हमने कट कर लिया है। जो हमने मोटे-मोटे पार्ट होते हैं इसका हमने निकाल दिया है और जो मुलायम पार्ट होते हैं वही हमने पत्तों की रखी हुई है। तो इसको तीन से चार पानी हमने धो लिया है, इसमें का जो घास वगैरह था हमने निकाल दिया है। तो चलिए इसको अब हम कट करेंगे। तो इसका एक बंच ले लेते हैं। जैसे आप जितना लिए हो, हमने तकरीबन ये दो सौ ग्राम लिया है चना का साग। तो ये इसको हम ऐसे बंच बना करके ऐसे बारीक बारीक कट करेंगे। तो इस तरीके से आप सारे जो चना के साग हैं तो उनको आप बारीक बारीक कट कर लीजिए। अब इसके बाद एक बाउल लेंगे और बाउल में उसमें हम जो हमने कटे हुए चने के पत्ते रखे हैं ना, उसको हम ट्रांसफ़र करेंगे। तो देखिए इसको हम इसमें ट्रांसफ़र कर लेते हैं। अब इसमें कुछ हम सामग्री मिलाएंगे, तो चलिए मिलाते हैं। उससे पहले आपसे रिक्वेस्ट है फ्रेंड्स, वीडियो अच्छी लगे तो लाइक और शेयर कीजिएगा। चैनल को फर्स्ट बार देख रहे हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। देखिए यहाँ पर हमने बेसन लिया है, चना का बेसन लिया है। यहाँ पर हमने देखिए चार बड़े स्पून हमने ये चम्मच जो है बेसन डाला है। तो इसको आप अपने अकॉर्डिंग ऐड कर सकते हैं। हमने धनिया पाउडर डाला है एक चम्मच। अब इसमें आधा चम्मच हमने गरम मसाला को ऐड किया है। इसके बाद हल्दी पाउडर डालेंगे। इसके बाद हम लाल मिर्च डालेंगे और अपने स्वादानुसार लाल मिर्च आप डाल लीजिएगा और स्वादानुसार नमक को ऐड करेंगे। देखिए इसमें हम पानी पहले नहीं डालेंगे। अब हम जो है दो हरी मिर्च और आधा इंच अदरक का टुकड़ा हमने देखिए कट किया है, छील लिया है, साफ़ कर लिया है। और ये छः से सात कलियां जो हैं हम लहसुन की ले लेंगे और इसको ग्राइंडर जार में डाल करके दो से तीन बार ऐसे रोक रोक के चलाएंगे ना, थोड़ा सा जब कोई सामान रहता है तो रोक रोक के आप दो तीन बार ऐसे चला देंगे तो आपका अच्छी तरीके से पिस जाएगा। तो देखिए हमारा ये पीस करके तैयार हो चुका है। आप चाहे तो बारीक कट करके भी डाल सकते हैं, लेकिन अगर आप इसे थोड़ा सा पीस करके डालेंगे ना तो ये अच्छे से मिक्स हो जाता है पूरे सामग्री में। तो इसको हम डाल लिए। अब इसको क्या करेंगे, देखिए पानी नहीं आपको ऐड करना है, क्योंकि पत्ते जो होते हैं ना उसमें पानी रहता है, नमक जब पाता है तो वो छोड़ता है। तो देखिए हम बिना पानी के ही हमने ये सारे मिक्स कर लिए हैं। अगर आपको ज़रूरत पड़े तो एक दो चम्मच ट्राई कर सकते हैं। बेसन अगर आपको चाहिए तो और भी ऐड कर सकते हैं, लेकिन हमने चार चम्मच लिए हैं। अब इसको देखिए हम ऐसे लंबे में रोल करेंगे। आप जो भी शेप देना चाहें, आप चाहें तो टिक्की शेप दे सकते हैं, लेकिन हम ऐसे लंबे में रोल करेंगे। तो इस तरीके से आप देखिए लंबे में रोल कर लीजिए।
और गैस के फ्लेम पर जो है कढ़ाई को रखेंगे, उसमें दो गिलास हमने पानी रखा और एक स्टैंड लगाएंगे। अब देखिए आपके पास कोई भी प्लेट वगैरह हो उसमें रख करके आप इसे ढक दीजिए और ढक करके इसे जब ये जब तक पक रहा है तब तक हम इसके मसाले जो है तैयार करेंगे। तो ये हम 10 मिनट तक इसको हम पकने देंगे। तो देखिए हमने एक बाउल लिया है। अब इसमें देखिए एक चम्मच धनिया पाउडर, अब इसमें डालेंगे एक चम्मच जो है गरम मसाला, अब इसमें हम डालेंगे हल्दी पाउडर वन चौथाई चम्मच। तो देखिए यहाँ पर अब हम डालेंगे इसमें लाल मिर्च पाउडर। ये काश्मीरी लाल मिर्च पाउडर है फ्रेंड्स, ये तीखा नहीं होता है, सिर्फ कलर लाने के लिए है। तो देखिए अब इसमें हम पानी डाल देंगे और इसे मिक्स करके अच्छी तरीके से भिगो देंगे और ढक करके इसको रख देंगे। जब हम सब्जी का ग्रेवी बनाएंगे तो उसमें हम इसको यूज करेंगे। अब इसको ढक करके साइड कर देते हैं। अब देखिए सात आठ कलियाँ लहसुन की, आधा इंच टुकड़ा अदरक का और हमने ये आधा प्याज लिया है। सब्जी के अकॉर्डिंग हमने केवल आधा प्याज लिया है। आधा हम तड़के के लिए रख देंगे और आधा हम इसमें टमाटर लेंगे, आधा हमने रख दिया है ग्रेवी में डालने के लिए। अब इसमें हम डालेंगे थोड़ा सा पानी और इसको देखिए पीस लिया है बारीक। अब, अब हम यहाँ चेक करते हैं, ये देखिए हमारा दस मिनट हो चुका है। देखिए चाकू से हमने देखा है, चाकू पर कहीं भी इसका बेसन नहीं चिपका है, तो समझ लीजिए आपका हो चुका है। अब यहाँ पर हम निकाल देते हैं और कढ़ाई को गैस पर रख देते हैं। उसमें हमने सरसों का cooking ऑयल, आप जो भी डाल खाते हो डालिए, हमने सरसों का ऑयल इसमें यूज किया है। अब देखिए इसको हम बारीक ऐसे कट करेंगे, इस तरीके से। आप जैसे सब्जी कट करते हैं ना इस तरीके से, नहीं तो फटने का चांस रहता है। तो आप जो है ऐसे कट कर लीजिए। तो इस तरीके से हम सारे कट कर लेंगे। शेप आप जो भी चाहें वो बना सकते हैं। तो देखिए हमने इस तरीके से कट कर लिया है। अब इसको हम तेल गरम, तो फ्रेंड्स हमारा ऑयल गरम हो चुका है। अब इसमें हम देखिए इसको डाल करके जो ये पकौड़ियाँ हैं इसकी, इसको हम फ्राई कर लेंगे और दोनों साइड से ब्राउन होने तक कम करीब दो मिनट लगता है। एक मिनट इस साइड आप फ्राई कीजिए, एक साइड एक मिनट उस साइड। आपके जितने भी हैं आप इसे आप डाल दीजिए। डालने के बाद तुरंत आप नहीं पलटिएगा, नहीं तो ये टूटने के चांस रहते हैं। तो इस तरीके से आप जो है जब एक मिनट हो जाए ना तो इसे पलट दीजिए और दूसरी साइड भी एक मिनट ही लगेगा। तो इस तरीके से आप जब सारे पकौड़ियों को फ्राई कर लीजिए। फ्राई करने के बाद इसको हम निकाल देते हैं एक प्लेट में।
और देखिए निकाल देते हैं, अगर ऑयल आपका अधिक हो तो आप निकाल सकते हैं, नहीं तो उसी ऑयल में आप जो है सब्जी का तड़का लगा दीजिए। देखिए दो लाल मिर्च लिया है, एक तेज़ पत्ता डाला है, फिर आधी जो हमने कटी प्याज रखी थी उसे बारीक कट करके उसको डाल दिया है। अब ये जब हमारा ब्राउन हो जाए तो इसमें मसाले जो हमने बनाए थे उसको और जो लहसुन प्याज टमाटर हमने पीस के रखा था उसको हमने सबको डाल करके अच्छी तरीके से इसे हम जो है फ्राई करेंगे। मसाले हम तब तक भुनेंगे, ये मीडियम फ्लेम पर कर देते हैं कि अच्छी तरीके से हमारा जो है भुन जाए। तो देखिए हमारा ये मसाला अच्छी तरीके से भुन चुका है, तकरीबन ये दो मिनट लगा है, दो से ढाई मिनट। अब इसमें जो हमने आधा टमाटर रखा था ना, अब इसको हम ऐड कर देंगे। अब इसमें डालेंगे साथ ही में स्वादानुसार नमक को। जब नमक हम डालते हैं ना तो टमाटर जो है जल्दी ये गलना शुरू हो जाता है। तो हम ढक करके मीडियम फ्लेम पर देखिए हम इसको दो से तीन मिनट हमने पकाया है और हमारा ये मसाला अच्छी तरीके से पक करके देखिए तैयार हो चुका है। और इसको थोड़ा सा ऐसे हम दबा देंगे तो ये जो है टमाटर है ना वो अच्छी तरीके से मिक्स हो जाएंगे, नहीं तो ऐसे खड़े-खड़े दिखते हैं तो अच्छे नहीं लगते हैं। तो हमने इसको दबा करके इसे अच्छी तरीके से मिक्स कर दिया है। और देखिए जब हमारा ये अच्छी तरीके से हो चुका है तो अब इसमें हम पानी को ऐड करेंगे। तो यहाँ पर हमने जो है अपने अकॉर्डिंग जो है जैसे कि पानी इसमें ऐड किया है आधा कटोरी तक, इसमें थोड़ा सा पानी हम और ऐड करेंगे। तकरीबन एक गिलास हमने इस गिलास से पानी डाला है। और इसमें देखिए इसके बाद हम इसको ढक करके पकाएंगे। पकौड़िया जो है जब ग्रेवी आपकी पक जाए उसके बाद आप कोफ्ता कोई भी बनाएं, कोफ्ता बनाएं या कोई पकौड़िया बनाएं, जब आपकी सब्जी उतारने के लिए रेडी हो जाए ना तब उसके बाद उसमें पकौड़ियाँ आप डालिएगा। और ग्रेवी थोड़ी सी आप पतली करिएगा क्योंकि ये जो है ग्रेवी को सोखती है, तो ग्रेवी आपकी अगर जब बाद में आपका अच्छे तरीके से नहीं बन पाएगा। तो देखिए हमने यहाँ पकौड़ियाँ डाल दी और धनिया की पत्ती भी डाल दिया था। और देखिए हमारी बन करके ये रेसिपी कितनी टेस्टी और यमी सी तैयार हो चुकी है। तो फ्रेंड्स अगर आपको रेसिपी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक शेयर चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you, bye bye.